हेलो व्यूवर्स, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल ITI infotech पे। लेके आ गई हूँ मैं आज एक बहुत बड़ी जानकारी लेके आप सभी छात्रों के लिए। डीजीटी की तरफ से तीन बड़ी अपडेट जो है वो जारी की गई है, जिसमें जितने भी छात्रों ने भी एग्जाम दिया है उनके लिए भी है। उसके अलावे जितने भी ITI हैं, चाहे वो सरकारी ITI हो या प्राइवेट ITI हो, उनके लिए भी इंफॉर्मेशन है। और छात्रों के लिए एक बहुत ही अच्छी जो है खुशखबरी है, सौगात है डीजीटी की तरफ से। तो क्या है वो अपडेट, क्या है वो जानकारी, जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। और आगे बढ़ने से पहले अब तक अगर आपने मेरे YouTube channel ITI infotech को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो आइए बिना देर करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जो सबसे पहली जानकारी है, तीन बड़ी अपडेट है। जो सबसे पहली बड़ी अपडेट है वो ये है कि आप सभी को पता है कि छात्रों को जो है काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है अभी जो पोर्टल चल रहा है एनसीवीटी का, उसके कारण इसमें पूरी जानकारी जो है अपलोड नहीं की जा सकती है। बहुत सारी ऐसी डेटा है जो वो देख नहीं सकते हैं, तो छात्रों को काफ़ी परेशानी होती है अपने रिलेटेड जो है कोई भी जानकारी प्राप्त करने के लिए। तो इसीलिए छात्रों के लिए एक नया पोर्टल जो है शुरू होने वाला है, एनसीवीटी का एक नया पोर्टल आने वाला है, जिससे वो जो है आराम से अपना सारा जानकारी वहाँ प्राप्त कर पाएंगे। और ये जो है काफ़ी पारदर्शी जो है इसको बनाया जाएगा, ताकि छात्रों के साथ जो है किसी भी तरह का दिक्कत नहीं हो, उन्हें किसी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। इसीलिए एनसीवीटी का एक नया पोर्टल जो है वो जारी होने वाला है और ये पोर्टल इसी माह में जारी हो जाएगा। इसी माह से जो है उसे लॉन्च कर दिया जाएगा, क्योंकि मार्च तक ये टारगेट लिया गया है कि इसे जो है बना देना है और मार्च में ही इसका जो है इनॉग्रेशन भी कर देना है, मतलब ये पोर्टल की शुरुआत कर देनी है। क्योंकि छात्रों को अभी जो पोर्टल है उसमें सारी जानकारी मिलती नहीं है, उन्हें काफ़ी जो है परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो इसीलिए सबसे बड़ी जो सौगात है, जो मैंने कहा था अभी अपने वीडियो में, तो वो सबसे बड़ी सौगात जो तोहफा है डीजीटी की तरफ से वो ये है कि एनसीवीटी का एक नया पोर्टल बनने वाला है, जिससे जितने भी ITI के छात्र हैं उनको जो है जितनी जानकारी उन्हें चाहिए होगी सारी जानकारी उन्हें उसी पोर्टल से प्राप्त हो जाएगी और उन्हें किसी भी तरह की जो है प्रॉब्लम जो है सामना नहीं करना पड़ेगा। ये तो हो गई पहली जानकारी। अब आइए हम देखते हैं कि दूसरी जानकारी क्या है डीजीटी की तरफ से। तो जो दूसरी जो अपडेट है वो ये है कि जितनी भी ITI हैं, चाहे वो गवर्नमेंट ITI हो या प्राइवेट ITI हो, उनके ग्रेडिंग के लिए जो है प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। और इसके साथ ही साथ देखिए इसमें क्या लिखा गया कि बहुप्रतीक्षित ITI की ग्रेडिंग को अपग्रेड तथा नया ग्रेडिंग की प्रक्रिया भी उसी पोर्टल पर ऐप के माध्यम से इसी माह से शुरू हो जाएगा। तो ग्रेडिंग का काम भी जो है शुरू हो जाएगा और ये ग्रेडिंग जो है ऐप के मदद से किया जाएगा। एक ऐप बनाया जाएगा, उसी ऐप के थ्रू जो है ग्रेडिंग की जाएगी। पहले क्या होता कि ग्रेडिंग किसी प्राइवेट कंपनी को दी जाती थी और वो जो है जितने भी ITI है उनका ग्रेडिंग किया करते थे। अब लेकिन ये ग्रेडिंग जो है वो ऐप के माध्यम से होगी और उसका भी लॉन्च इसी माह से उम्मीद किया जा रहा है कि हो जाएगा। इसी माह से एक ऐप शुरू होगा जिस ऐप के द्वारा अपग्रेडिंग की भी प्रक्रिया जो है, नया ग्रेडिंग सिस्टम का भी जो सुविधा है वो दिया जाएगा दोनों ITI को, प्राइवेट ITI को भी और सरकारी ITI को भी। तो ये तो होगी दूसरी जो है इन्फॉर्मेशन। तीसरी इन्फॉर्मेशन जो है जीटी की तरफ से वो ये है कि जितने भी ITI के छात्र हैं, आप सभी को पता है छात्र चाहे कितनी बार भी फॉर्म भर लें, कितना भी उनका रजिस्ट्रेशन हो जाए, फिर भी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम उनके साथ रहती है वो ये है कि कुछ ना कुछ स्टूडेंट ऐसे हो ही जाते हैं, या तो उनका आधार नंबर गलत हो जाता है, या उनके पिता का नाम गलत हो जाता है, या उनके नाम का स्पेलिंग गलत हो जाता है, मतलब उनके प्रोफाइल में कुछ ना कुछ गड़बड़ी जरूर आ जाती है। तो उन सभी छात्रों के प्रॉब्लम को दूर करने के लिए जो है फिर से ग्रीवियांस का जो है पोर्टल ओपन हो चुका है। तो जितने भी छात्रों को ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है वो अपना ग्रीवियांस जो है लॉन्च कर सकते हैं। और उनका जो भी ग्रीवियांस होगा, उनका नेम से कोई प्रॉब्लम होगा, फादर्स नेम में, डेट ऑफ बर्थ में, फोटोग्राफ में, किसी भी तरह की अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो एनसीवीटी जो एमआईएस पोर्टल है उसमें प्रोफाइल ग्रीवियांस का जो है अभी निकाला है अपडेट। और जो करना है इसमें जो भी आपकी कुछ प्रॉब्लम है 24 मार्च से पहले जो है उसे सही करवा लेना है। तो ऐसे जितने भी छात्र हैं अपने अपने ITI एक बार जरूर कांटेक्ट कर लें, अपना जो है सब कुछ चेक कर लें, कुछ भी अगर गड़बड़ी है तो वो सही हो सकता है, ताकि आपके फाइनल मार्कशीट में आपको प्रॉब्लम ना हो, रजिस्ट्रेशन में प्रॉब्लम नहीं हो, एग्जाम देने में प्रॉब्लम नहीं हो। तो इसे देखते हुए जो है 24 मार्च के पहले जितने भी आपके अगर प्रोफाइल में कोई गड़बड़ी है तो उसे आप सही करवा लीजिए। ये मौका जो है आपको फिर नहीं मिलेगा। ये अगर आपका भी सही हो जाएगा तो आने वाले एग्जाम में रिजल्ट में आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये तीन बड़ी अपडेट जो है डीजीटी की तरफ से निकाली गई है। तो जितने भी छात्र हैं, अगर आप में से कोई से छात्र हैं जिन्हें लगता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है तो इसे अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए ताकि जितने भी छात्र हैं उनके पास इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। खास करके ये ग्रीवियांस वाला, क्योंकि ग्रीवियांस बहुत छात्रों के पास होगा जो उन्हें अपने प्रोफाइल में सही करवाना होगा कुछ भी, तो उनके पास भी इन्फॉर्मेशन पहुँच जाएगा। तो ये था आज का वीडियो। अगर आप में से किसी को कोई डाउट होगा तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी अपने कमेंट का जवाब देने का, आपके डाउट को क्लियर करने का। और ITI के हर जानकारी के लिए जुड़े रहे ITI infotech YouTube channel के साथ।